लोजी दोस्तो कलास बार्मी दा है गावा हुन हिस्टरी दा प्रिवोड दा पेपर 15 जनवरी नूं ताहां बहु भी कल्पी प्रशन ने सबतों पहला प्रशन की है कि ओहो इस्ट इंडिया कमपणी अधी ने नौकली करदा सी ते दूसरा पॉइंट उसने तारिखे पंजाब नामी गरंथ दी रचना कीती उपरोक्त 17 विचे किसी दी गल कीती गई है ताह दोस्तों ओहो बुट अगला प्रशन अधालते आला केवल लहौर विचे स्थापित शी अगला प्रशन शिरिगुरु नानक देव जी दिया उदासियां सवन्दी केडा जोट सही है ताह दोस्तों हसन दाल वली कंदारी ठीके जी आ वड़ा जड़ हैगा जोट बिलकुल सही है अग्य है महाराजया रनजी सिंग दे दरवारियां सबंदी केडा जोट गलत है यानि कि दिवान महकम चंद वित्त मंतरी आहा जड़ा है गलत है बाकी आहा सही ने ते अपना अंसर इस कोशन दा एहे बनेगा एघ वड़ा इड़ी ओप्शन गलत पुछा है ता पागलत धसा अगे ते आने नल पड़ो ते सही मिलान दी चोन करो जिमे की अनांद सहेब शरीगुरु नानक देव जी जबजिस सहेब शरीगुरु राम दास जी ठीक है जी लामा शरीगुरु नानक देव सुखमनी सहब श्रीगुरु अमर दास जी ता उप्रोक्त दे अदार ते केड़ा जेड़ा है गावा सही है दे बिच्चो ता अपना सस्सा अप्शन बिल्कुल सही होएगा जिमे की चौथा तीसरा दूसरा पहला ठीक है जी यनिकी दोस्तों एथे तुसी यहाँ देख साते ह आवला जोट्य जिमे की बिल्कुल एवला तो अड़ा अक्रेक्ट होएगा आवला जोट्य जिमे की एवला जिमे की सबतों पहला दोस्तों एथे तो अड़ा जाएगा एदे नल ठीक है जी ते एदा अंसर दोस्तों एदे नल बन जाएगा पहले वाल एदा ठीक है उस्तों बाजे गल करिए अपना तीसरे दा दोस्तों जड़ाएगा तो अड़ा दूसरा आएगा तीसरे दा जड़ाएगा तो अड़ा एहे दूसरा आएगा यनकी ए वाला ठीक है जी ते चोथे दा जड़ाएगा अपना की आएगा पहला चोथे दा जड़ाएगा अपना पहला आए अग्ये श्रीगुरु गोबिन सिंग जी दिया लडाईया दा सही काल करम केड़ा है, तो दोस्तों एहे है, सब तो पहला दोस्तों देख साते हैं, तो हड़ा है, इड़ी अप्शन हा, निर्मो, ठीक है जी बसौली, चमकौर सहेब, ते खिद रना, एवला अप्शन बिल्कु अग्ये श्रीगुरु गोबिन सिंग जी ने मुगला नाल अपनी अंतिम लड़ाई लड़ी सी, बी पॉइंट कीए, आज कल एहे पार्ती पंजाब दा इक जिला है, इस दा पहला नाम की सी, ता इस दा नाम जिड़ा है का पहला खिदराना सी, ठीक है जी, ते एहे जड़ा इस दा पहला नाम की सी, ता इहे दोस्तों खिदराना सी, ते हुण दा नाम की है, ता तुसी मेनू कमेंट बॉक्स दे विचे दसनावा, की है दा नाम हुण दा, खिदराना दा नाम की है, ता तुसी मेनू कमेंट बॉक्स दे दसनावा, न्यू नेम की है, खदराना दा, ज आत्मा दा शहर या फिर दोस्तों तो हनु इस तरह भी आ सकता है करतार पुर्दा की अर्थ है इश्वर दा नगर ठीक है तुसी कुछ भी येदा अंसर लेख सकते हो अगे है अपना प्रशन बिबी अमरो जी ते बिबी अनुखी जी कौन सन बिबी अमरो जी ते बिबी पुत्रियां सन तुसी एथे अपना अंसर वा ये ला लेड़ा वा जड़ है गुरु अंगद देव जी बिबी अमरो जी ते बिबी अनुखी जी कौन सन बिबी अमरो जी ते बिबी अनुखी जी पुत्रियां सन किना दिया गुरु अंगद देव जी दिया अगे अपना प अगला अपना प्रशन की है, अगला अपना प्रशन है, मुगलानी बेगम दा अंसर तुसी यहाँ देख साथे हूँ, मुगलानी बेगम जिस उन्हों दोस्तों जड़ा है गावा मुराद बेगम दे नामनाल भी जानेया जान्दा है ठीक है जी 1773 वंजा इस भी विच्च कुझ सलान लई लहार तो पंजाब ते राज गिता हूँ अपने निज्जी लाबा लई एक दुझे दे विरुद अपने दोस्ता ते दुश्मना नू खेडन लई जन्दी सी ओहो जड़ा है गावा मुईन उल मुलक मीर मनू दी पतनी सी जो 1773 वंजा तक लहौर दे सुबह जड़ा हैगा गवर्नर सी अते जिस ने अपने आपने अफगानिस्तान दे बाक्षा एहमद शापदाली नल प्यार किता सी ता यहे तो अड़ा जड़ा हैगा एदा राइट अंसर हो जाएगा तुसी कोई भी एक कदो पॉइंट दे ले महराजा रंजीत सिंग ने जड़ा हैगा अपर मुलतान कदो जितने अ अंसर तुसी ऐहाँ देख साथ हो सबतो पहलगा पॉइंट नौट करो महराजा रंजीत सिंग ले मुलतान किसने जितने टा यहें अंसर मिसर दिवान चंद ने किसने जितने टा ठीक है अरह जी ता Cr с तुसी देख साते हूं, 1818 इस भी विच महराजा रिजित सिंग ने मिसर दिवान चंद दी अगवाई हेठ पारी फोज मुलतान ते कबजा करन लई पे जी, ठीक है जी, ते महराजा रिजित सिंग दा मुलतान ते कबजा हो गया, ता एदा अंसर तुसी यहे बड़ा लिख दे अगला प्रशन देख ओ. दो प्रशन करने जिरूरी हां ता देखो अंसर दोस्तों की में सब्तों पहला प्रशन की है गुरु मुखी लिपी नू गुरु अंगदेव जी दे योगदान ते नोट लिखो ता आ देखो अंसर अपना की है गुरु अंगदेव जी ने गुरु मुखी नू हर्मन प्यारा क खतम होई ता इहें तोड़ा अंसर हो गया अगला प्रशन की यह मसंद परथा ते नोट लिखो मसंद परथा ता देखो मसंद परथा दी स्थापना गुरू अमर गुरू राम दास जी ने किती सी मसंद शब्द फार्सी पाशा दे शब्द मस नद तो बनिया है जिस दा अगला प्रशन की ये कि बाल गुरू किस रिखा कोलो दसवंद कठा करदे सन। अगला प्रशन की बाल गुरू किस रिखा कोलो दसवंद करदे सन। अगला प्रशन की ये कि खाल सा पंथ दी स्रेजना ते नोट लिखो। ता दोस्तों देखो खाल सा पंथ दी स्रेजना क्योंकि ती गई सीगी क्योंकि दोस्तों मुगला दा अत्याचारी शासन सीगा जहां गीर दे समय तो ही मुगल सिखा सबंदा विच्चे जड़ागा तणाव पैदा हो गया। औरंग जेब दे काल विच सारीयां हधा टाप चुकया सी, औरंग जेब ने हिंदुआं दे कई परसिद मंदरा नूँ गिरवा दिता सी, उसने हिंदुआ दिया ता आर्मे करश्मा ते पवंदी लगा दिती सी, ते जजिया कर नूँ मुड लगू कर दिता गया। उसने सिखा दे गुर्दवार्यानु भी तोड़न दे हुकम जारी किते, उसने वड़ी गिनती विच्छ इसलाम तरमसविकार ना करन वाले 11 मुसल मानना नू कतल करवा देता, सबतो वद के उसने गुरु तेगभादर जीनू शहीद करवा देता, मुगल दे एना वद रहे ज गोबिन सिंग जी ने खालसा पंथ दी स्थापना करंदा जड़ है गाबा निर्णय किता, खालसा पंथ दी जड़ी है गया सिरिजना किमे किती गई, तो दोस्तो देखो, खालसा पंथ दी स्थापना ले गुरु गोबिन सिंग जी ने ती मार्च सोला सोन जन्य में 20 देहाडा थी मार्च सी 17 सो बूंजा इस वी विच अंग्रेज जाने पारत विच जेड है गावा घैगरो गिन कलेंडर नू प्रचलीत कीता सी ठीके जी ते इस कारण पारत विच पहला प्रचलीत विकर्मी कलेंडर विच बारा दिना दा वदा कीता गया इस कारण आज कल खखी आम तोरते तेरा अप्रेल नू मनाई जान दी है ठीक है जी जद लोक बैठ गएता जिड़ हैगा बस टेज ते आयता होना ने म्यान विच अपनी तलवार कड के कठे होई सिखा नू क्या कि तो हड़े विच कोई जहा सिख है जो ता रमली अपना सीस पेट करे ता जदो गुरु जी ने अपने शब्दा नू तेन वारी दोराया ता पाई दया राम जी अपना बलिदान देल लई जड़े गया पेश होया गुरु जी उस नू नेड़े ही एक तंबू बिच लाएगे कुछ समय बाद गुरु जी खून नाल परीतल बार लेके मुड स्टेज ते आगे गुरु जी ने एक होर सिखतो कुरबानी दी मांग किती हुन पाई तरम दास जी पेश होया इस रूम नू जड़ेग तेन वार होर दोराया ठीक है जी ता गुरु जी ने आग्या मंदे होये पाई मोकम चंद जी पाई सहब चंद जी यते पाई हिमत राय जी अपनी बली दाना लई पेश होये गुरु जी ओना नू बारी बारी जड़ेग तंबू बीच ले जान दे खोन नाल परीतल बार लेके फिर आउंदे कुछ समय मगरु गुरु जड़ेग आबा केसरी रंग दे कपड़े पोआ के स्टेज ते ले आये इस तरह गुरु गोबिन जी ने आप पे गुरु चेला भी केहा जान दा है इस तरह खालसा पंथ दी स्रिजना होई गुरु गोबिन सिंग जी दी कहना सी ठीके जी ताइहे तो अड़ा जड़ेगा राइट अंसर है थे हो गया उस्तो बाद होन अपना अगला प्रशन कीए कि तात खालसा ते जी आप भी श्रभा विश्वास रख दे सन आते उस दे नेमा अनुसार अपना जीवन गुजार दे सन ओहो गुरु गोमिन सिंग जी दे दौरा निर्दारीत निले कपडे पौंदे सन ओहो एक दुजे नू जड़ागवा मिलदे समय वाही गुरु जी का खालसा वाही गु प्रिवर्ता नू depends got the विरुद सन ओह बंदा सिंग भाहदर नू गुरु दी पदवी दित्ते जान दे विरुद सन बंदाई खाल सा सिखा दा दूसरा महत प्रण जिड़ेगा फिरका सी बंदा सिंग भाहदर दे सैनिक कारणामया ने उना नू दिल्ला दे जादोई पर वाब पाया सी 1716 इस बंदा सिंग भाहदर द्वारा दित्ती गई दुत्ती शहिदी नाल ओह बोहदी प्रवाबेत होए इस कारण बंदाई खाल सा दे लोक बंदा सिंग भाहदर नू गुरु समझ के उसी दी पूझा करने लगे अने का लोका दाहे विश्वासी कि गुरु गोमिन सिंग जी अपने जोती जोत समाण तो पहला बंदा सिंग भाहदर नू गुरु गोधी सौपी दित्ती सी ठीक है जो बंदा सिंग भाहदर द्वारा दिते गए दो नार्या फते तरम अते फते दर्शन विच विश्वास रख दे सान बंदा सिंग भाहदर द्वारा जड़ा जड़ा ज़िए लाल रंग दे कपड़े पहन दे सन ता है अगला प्रशन की ए कि अपना सरबत खालसा तो कीपा है सरबत खालसा तो कीपा आभ Miche देखो सर्बत खालसा सिख कौमनल सबंदित विश्यां ते विचार करण लई जिड़ हैगा वा साल विच दो बारी जिड़ हैगा दो बार दिवाली अते विसाखी दे मौके सर्बत खालसा दा समागम अकाल तक सहब अमरी सरविखे बुलाया जान्दा सी ठीके सारे सिखां विचार वट अंद्रा करण लई हर मर्द अते इस्तरी नू पूरी खुल हुंदी सी कोई भी निरने सर्ब समती नाळ लेया जान्दा सी ता है तोड आंसर जिड़ है गाबा हो गया आग्या प्रशन अपना वड़े का लूक आ रेते जिड़ है गाबा नोट लिखो वड़े समय तो थे बुला लेया पांजे फरवरी सतारा सो बाट इसवी नू एहमद शी अबदाली ने पिंड कूप विखे सिखा ते हमला कर देता सिखा सिखा इस समय जढ़ेगा अपनी परिवार नू केसे सुरख्यत स्थान ते छड़न जा रहे सान सिखा दे हत्यार अते जढ़े जिना विच्च इस्तरियां बच्चे अते वजूर्ग भी शामल सान इस कट्रान उन सिख ते हास बेचे वड़ा का लूका रादे नाम नल जानेया जनता है एहे तो अड़ा राइट अंसर हो गया आगला प्रेशन की अपना महराजा रंजित सिंग दी लहर जित ते नोट ल रखता से इस तो इलावा लहर काफी लम्मे अरसे तो पंजाब दी रास्ता नी तोड़ते चले आरहा सी गया एथे तेनपा पंगी सर्दारा सहब सिंग ठीके जी ते अपना महर सिंग आते चेत सिंग दा राज सी इना दे अत्या चारा आते माडे प्रबंद कारन लहर दी प अपने अधिन कार लिया सी क्युंकि लहोर दे लोक होना तो बहुती दुखी सानिस लई उना ने रनजीत सिंग नू लहोर ते कबजा करन ले सदा दिता। अब जाक कार लिया है जित्त महराजा रंजीत सिंग दे जीवन विचिक नमा जिट है का मोड सिद्ध होया ता एदा अंसर तुसी शौट दे विच भी रीड करता दियों छोटे दे विच जमेकिल लहौर दी जित बारे ता इसे समिल लहौर उते विदोस्तों पंगिसा दा चे करके समझाया अगर शौट दे विच करना वा तो तुसी शौट दे विच आ वाली लाइना भी लेख सकते हो ठीक है इसनु तुसी रीड कर लो अगला हुन अपना प्रशन देख देया कि यह पाग सस्सा भा ठीक है जी ताहे पैरा दित्ता हो यवा तो अड़ा पैरे नू प परण माला नू पैंती केहा जानदा है ताह एदा अंसर दोस्तो देखो संपली विचे तो अनुझे दस्या जावे ता दोस्तो गुर्मुखी लिपी दे नाम ही दोस्तो किये पैंती ठीक है जी एना दे हौर भी नाम ने ताह इसे दोस्तो यड़ाएगा अपना अंसर किया दोसना उप्रोग ते पैरेनुसार शब्द खाड़ा दा की अर्थ है ता दोस्तो एत्थे जड़ा है कबा अ खाड़ा दा अर्थ जड़ा मेनू एत्थे लाग रहे आब एत्थे जड़ा लिख्या आया ने ठीक है जी कसरत करदे सान अ ते कर्तब दिखों दे सान एह खादे दुझे गुरु सान ता बिल्कुल जी बिल्कुल सही है ते अगे है अपना गुरु अंगत देव जी समे डैश विखे खाडा बनेया होया सी ता दोस्तो एधा अंसर आ जाएगा खडूर सहेव ठीक है जी ते हून अपना अगला हैगा दोस्तो तो अड़ाइक होर पैर साध्यों कि जहाद तो की पाब है तार्मिक लडाई ठीक है जी जहाद तो पाब है तार्मिक लडाई इस दा अंसर हो जाएगा तार्मिक लडाई सी जहाद तो पाब अगला अपना प्रशन की है कि इस पैरे विच किस लड़ाई दी चर्चा किती गई है तो इदा अंसर आजाए कि दोस्तो इस पैरे विच नौ सहराँ दी लड़ाई दी चर्चा किती गई है अगला प्रशन की है अपना काबल आज कल किस देश दी राज़ता नी है तो दोस्तो दोस्तो इस दांसर आजाएगा अपना अगला परशन किया कमर सिंग कौन सी ता कबर शेर शेंग जिड़ा हैगा दोस्तो महराजारंजीत सिंग दांडला पुत्तर शी ठीके जिड़ा होजहेगा अपना दोस्तो पाग हाँवा शिरी गुरु नानक देव जी दियां सिख्यामा दी चर्चा करो ठीक है जी ता एदे विच भी दोस्ता है में हर एक पाग रिच दो प्रशन करने जुरू ने ने ता सबतो पहला एही प्रशन है शिरी गुरु नानक देव जी दियां सिख्यामा प्रमात्मा ही इस संसार दा जड़ा रचन हा रहे ते पालन हा रहे ठीक है जी नाश करन वाला है प्रमात्मा सर्ब शक्ती माहन है उस दी इच्छा तो बिना कुछ नहीं हो सकता है प्रमात्मा दे दो रूपान ओहो निर्गुण है या ते सरगुण है प्रमात्मा ही सब कुछ है ओहो जुना विच नहीं पैंदा दूसरा पॉइंट की है मनमुख व्यक्ति दा सरूप मनमुख व्यक्ति हमेशा माया दे जाल विच फस्या रेंदा है ओहो हर ओहो चीज दो हर ओहो चीज जो मनुख दी इश्वर नाल मिलाप तो रोक दी है ओहो माया है मनुख व्यक्ति माय नाल प्यार करदा है पर मरन समय माया उस नाल नहीं जान दी माया मतलब पैसा मनुख व्यक्ति विच जड़ाइगा हुमें दी पावना बहुती प्रवल हुंदी है हुमें कारण ओह प्रमात्मा दा हुकम नहीं मन दा आते जड़ाइगा मनमर्जी करदा है इंद्रियां दा आम, क्रोध, मो, लोब, आते हंकार्दे चक्कर विचे पाप करदा है आते मुक्ति प्रापत नहीं कर सच़़दा अग्गे तिसरा पॉँट है कुर्तिया जीना दा गुरु नानक देव जीने खंडण कीता ठीके जी गुरु सहब ने पक्खंडा आते करम कंडा दा खंडण की ठीके जी ओनाने वेद, सास्तर, मूर्थी, पूजा, तेर्थ, यात्रा दा विरोध कीता ओनाने जड़हगा जोगिया वल्लो चलाईया जांदिया प्रनालियानू प्रवान ना कीता गुरु सहब ने सन्या साते उदासी जीवन नूवी जड़हगा गलत दस्या गुरु जड़हगा अप्तार वाद विच येकिन नहीं राख देसान गुरु सहब ने जाती प्रथाते इस्तरिया नल माडे सिलुक दा खंडण कीता चोथा पॉइंट मुक्ति प्राप्ति दे साधन मुक्ति प्राप्ति लई गुरु दा होना जरूरी है गुरु परमात्मा तक पह जड़न दे चकर विच नहीं ओना पैंदा गुरु सहब ने अपने जीवन विच परमात्मा दे हुकम जा फिर पाने नू विशेश महतब दिता है परमात्मा दे हुकम नाल ही मनुख इस तरती ते अंदा है आते उस दे हुकम अनुसार ही धुनिया शटके चला जानदा है त अगे लिख्या है दोस्तों अपना परमात्मा दी प्राप्ती लई आतम समर्पन जरूरी है कोई भी बेकती उनी देर तक मुक्ती नहीं पा सकदा जिनी देर तक हो अपना आप परमात्मा नू समर्पित नहीं करदा ता यहे थोड़ा जिड़ है गराइट अंसर हो गया अग गुरू अमर्दास जी ने जात पात आते छूत छात दियां जड़ेगने कुरुतियां दा जोरदार शब्दा विचे खंडण कीता उनाने संगता नू एहे हुकम दिता कि जो कोई उना दे दर्शन करना चोंदा है उसनू पैहल पंगत विचे लंगर शकना पवेगा इस तर गुरू अमर्दास जी ने आपसे पाई जारे दा परचार किता ठीके जम दियां कोडियां नू मारन दा खंडण उस समय कोडियां दे जनम नू चंगा नहीं समझा जान दा सीगा इसकार के कोजे लोकां कोडियां नू जनम लेंदे सारी मार दिन दे सान गुरू अमर्दास ने इस कुरिती दा जोरदार शब्दा विचे खंडण किता अगे तीसरा पॉइंट किये तुसी इसनु फुल फुल रीट कार साथें बाक्कि में थोड़ा थोड़ा दासरें तानू बाल व्यादा खंडण उस समय समाज वेचे प्रचलित प्रमपरादे अनुसार लड़किया दा व्याद छोटी उमर वेचे कर दिता जान दा सी इस करण समाज वेचे इस्तरियां दिहालत बहुती तर्शन योग सी गुरु अमरदास जी ने वाल व्यादा जेड़ागा विरोध किता सती प्रथा दा खंडण उस समय समाज वेचे प्रचलित कुरितियां वेचे सब्तो जान दा सी गा गुरु अमरदास जी ने सदियां तो चल रहे इस करूती ते विरोध विच वी इना दा जड़ागा जोर्दार मुहीम चलाई ठेके जी विरोध के जूरदार जड़ागी मुहिम चलाई प्रदा प्रथा ठीके जी प्रदा प्रथा धा खंडण उस समय समाज पर दा प्रथा दा भी प्रचलन काफी वद्रया सीगा ए प्रथा बारे भी दोस्तों जड़ायगा वा जोरदार शब्दा विच अलोचना किती श्री गुरु अमर्दास जीने नशिलियां वस्तवां दा भी खंडण किता ठीक है जी कुछ नशिलियां वस्ता दा वर्तो करन ल नवी नितीदिय विशेश्तामा ता देखो गुरु हर गोबिंद सहब दोरा अपनाई गए नवी नितीदियां विशेश्तामा ता जहांगीर ते राजगदी ते बैठन तो बाद सिखा ते मुगला ते सबंद बहुत बिगड़ गए सन गुरु अर्जन देव जी देश हिदी कारण गुरु हर गोबिंद सहब जी नू मैसूस होया कि शस्तरता अरण किते बगैर मुगला दा समना करना संबब नहीं है इसलिए गुरु हर गोविंद सहभ जी ने नवे निती अब बनाई इस निती नू मीरी यते पीरी दी निती नाल जानेया जानदा है ता नवी निती दियां विशेषता मा की ने मीरी यते पीरी, मीरी यते पीरी दो तलवारा दे नाम सान, एह तलवारा गुरु हर गोविंद जी ने गुर्गदी दे बैठन समेता रणकितियां सान, मीरी ती तलवार संस्कारक सता दी परतीक है, आते पीरी दी तलवार ता आर् परती होए सेना नू जड़ी है गिया जंगी सिखलाई दिती गई ते तुस इसनू पूरा-पूरा डेट कर साते मैं थोड़ा-थोड़ा यह थे पट रहे हैं वाँ वीडियो काफी लंबी हो रही है शस्तना आते कोड़िया द्या प्रवंद भी कीता ठीक है उन्हें ने अकाल सर्दी जड़ी है गिया किले बंदी भी उना ने किती अमरी सर ना सिर्फ सिखांदा सब्तों परसिद स्थान सी सगो है सिख सैना दी सिखलाई केंदर भी थी ही उन्दी सी गुरु हर गोबिंद जी रोजाना जीवन विच तब दिली नवी निती अपना के गुरु सहबने त दोस्तों चलो देखो एदा अंसर गुरु तेग भादर जी दे शहीदी बिश्प इतिहास दी एक अध्बुत कटना मनी जन्दी है संसार इतिहास बिचे पहली बारा जहया होया जदो की महा पुरुष ने किसे हो तरम दी रख्या खातर शहीदी दिती होबे गुरु सहब द जी नू कैत करवाया सी ठीक है जी ते इसली दोस्तों जड़ है गाबं एवी एक कारण बने ऊगुरु तेग भादर जी दे शहीदी दा औरंगजेब दा कटड़ सुभा एवी दोस्तों एक कारण सी औरंगजेब ने इक कटड़ सुन्नी मुसल्मान सी ओह या दा विरोध नक्स बंदी जड़ेगे कट्ड़ मुसल्माना दा एक जड़ेगे संपर्दा सी एहे इसलाम तो इलावा होर किसे तरम दी तरक्की बरदाश नहीं कर सकते सान इसलिए भी दोस्त तरम दा परचार जड़ा बहुती तेजी नड़ वद्रे असी गा एसलिए दोस कते जड़े कट्ड़ मुसल्माना नू मंजूर नहीं सी हो रही राम राय दी दुश्मनी राम राय गुरु हर राय जी दा वड़ा पूतर सी ओहो अपने आपने गुर्गदी दा असल वारिस समझदा सी उसने गुरु सहब दे खिलाफ औरंग जेब दे जड़ेगे कान ठीक है जी ओरंग जेब ने सोचया कि जेकर हो कश्मीर दे ब्रामाना नू इसलाम कबूल करवा लवे तब आकी हिंदु बड़े ही असानी नल तरमशड़त देन गे ठीक है जी इसले उसने अपने गवर्नर शेर अफगान नू सारे कश्मीरी ब्रामाना नू तक के नल मुसल अगला अपना प्रशन किये थे देखो मीर मनू दियां सिखा विरोध असफलता मा दे कारण ता देखो अंसरे दा किये मीर मनू दिया सिखा विरोध असफलता दे कारण की सान ता देखो किये मीर मनू ने सिखा नू कुछलन लई जड़ायगाब अन्थक यतन किते पर हो सिखांदी शक्तिनू कुछलन विच असफल रहा उसदी असफलता लई हेट लिके कारण हान जमेकी दल खालसा दी जथे बंदी मीर मन्नू दिये सफलता दा एक मुख कारण असफलता दा एक मुख पर मुख या फिर मुख कारण दल खालसा दी जथे बंदी सी इस ते हुकम ते हर कुर्बानी दिनली त्यार रहेंदे सान, सिट्टे वजो मीर मन्नू लई सिखा दी शक्ती कुछ लणा अखा हो गया दूसरा, सिखा दे जड़ेगा असाधारन गुन, सिखा मेच अपने पंथ लई, जड़ेगा देड निश्चे, अथा जोश दलेरी यते कुर्बानी दियांपावनामास सान, ठीके जी ता इस्तरा भी हे सफलता दा करण बने मीर मन्नू दे, सिखा दी गुरिल्ला युद निती अपना इस निती अनुसार, सिखा नू जदो मौका मिलदा हो, मुगला फोजाओं ते हमला करदे, लुट मार करण मुगरो मोड जंगला विच जाके शरण लेंदे, अपना चोथा पॉइंट, दिवान कोडा मल दी सिखा नाल से होग, दिवान कोडा मल मीर मन्नू दा जड़ अपने शाषन काल दे दोराण कई समस्यां वेचे करया रहन करण, सिखा नू पूरी तरा कुछलन मीच असफल रहा, उस दी पहली वड़ी समस्या सी, एहमत शा अपदाली दे हमले, ठीके जी एना हमले आमा करण हो सिखा दे विरुद अपनी कारवाई स्थागित करनी गई, तेहे होगे अपना प्रशन, अग्गे है अपना जस्सा सिंग अलू वालिया उते नौट लिखो, जस्सा सिंग अलू वालिया, ता दिखो दोस्तों, जस्सा सिंग अलू वालिया मिसल दा मोड़ी सी, सतारासो वड़ताली इसवी विचे दल खालसादी स्थापना समय, जसा सिंग आलू वालियानू सर्बुच सैनापती नियुकत कीता गया 1781 इसवी विचे जसा सिंग ने लहरुते जेत प्रापत कीती 1722 इसवी विचे वड़े का लूक आरे समय वी जसा सिंग ने एहमद शाब दाली दिया फोजान दा बड़ी ही बहदरी नड मुकाबला कीता 1724 इसवी विचे जसा सिंग ने सहरंद ते कपजा कार लेया जसा सिंग ने कपूर्थला नू आलू वालिया मिसल दी रास्तानी एलानिया 1723 इसवी विचे ओहो सानू हमेशा ले विचोड़ा दे गए ठीके जी अगेल अपना प्रशन है महराजा रणजीत सिंग दे सैनिक प्रबंद दी चर्चा करो महराजा रणजीत सिंग दे सैनिक प्रबंद दी जान करी देओ महराजा रणजीत सिंग दी सैना नू तेन पागा विचे बंड़या गया सीगा फोजे आयन ठीके जी फोजे खास है ते फोजे जड़हेगा बा बिक बायद फोजे आयन महराजा रणजीत सिंग दी नियमत फोजे सी इसनू जड़हेगा तेन पागा विचे बंड़या है सीगा जे मेंकी पैदल सैना कोडसवार सैना ते तोप खानना तुसी इसनू रीड कर सा देओ फोजे खास महराजा रणजीत सिंग दी बिशेस सैना सी इस फोजे नू जड़हेगा बा जेनरल वेतूरा दी अगबाई हेट त्यार किती गई सी इस फोजे बिच पैदल सैना दिया चार बटाल लीना ठेक है जी कोडसवार सैना दिया दो रेजिमेंट आते चोवी तोपा शामिल सान फोजा नू जड़हेगा बा यूरूपी तरीके नाल जड़हेगा बा स्रक्त सिखलाई दिती गई सी इस फोज दा अपना वखरा ही चंडाते चिन सन तीसर है गा दोस्तो अपना फोजे बेकवायाद फोजे बेकवायाद उह फोज सी जड़ह निश्चित नियमा थारी फोज तुसेसनु रीड करसाद्यों आहाजड ने चंगी तरा ठीके जी हुण अपना अगला पोउयंट आगला प्रशन कीया है पहला अंग्रेज या पिणागलों सी युद दे कारण की सी, ठीक है, जी, पहलसा अंग्रेज सिक्ख युद या पहला एंगलो सिख युद दे की कारण सी? ता देखो, अंग्रेज्यांग दी पंजाब नू केरा पोण दीनिती, अंग्रेज्या ने पंजाब दे आले द्वाले केरा पोणा शुरू कर दितता, ओनन ने शिकारपूर तो महराजा रंजीत सिंग दी फोज नूं कड दिता उना ने फिरोजपूर स्विखे सैनिक चोनी बना लई महराजा रंजीत सिंग नूं गल्ला बाता मिच लगा के अंग्रेज्जा ने सिंद नाल संदीक कर लई सी दूसरा पॉइंट पंजाब दी राजनित असित्रता ठीक है जी असित्रता महराजा रंजीत सिंग दी मौत तो बाद पंजाब विच राजनितिक असित्रता जड़ी है गिया फैल गई सी ते लहर दरबार जड़गा साजिशा दा खाड़ा बाण गैसी अंग्रेज इस दा फैदा उठाणा चोन्दे सान तीसरा खाड़ो promise सिंधो ते कबजा अंगरेजा ने चुठे लजाम लगाके सिंधो ते हमला कर दिता है इसते कबजा करके कर लिया सिख सिंधू जड़गा अपने समराज बेगे सामिल करना चोन्दे सान अंगरेजा अ dew सिंध कबजे करना सिखा आत इंगरेजां ते सबंध drilling होर अपना point जड़ है गागा दोस्तो अपना ब्राड फुट दी निवकती ठीके जी मेजर ब्राड फुट दी निवकती अठारा सू चताली इस विविच अंग्रेजा ने मेजर ब्राड फुट नूलो दी आना विखे अपना जड़ है गागाबा पुलिटिकल एजंट निवकत की मेजर ब्राड फुट जड़ाएगावा सिखा दा जड़ाएगावा अपना सक्त विरोधी सी उसने अपनिया कारवाईया करके सिख सेनानू पड़काया अगे हैं दोस्तों मेरा जी लिख्या है दोस्तों इत्य अपना मोरा पिंड दा मसला ठीक है जी ता महराजा रणजी सिंग ने मोरा पिंड ता ना सिंग ना दे अपने एक सेवक नू इनाम भजो दिता सी 1813 इस भी विच नाबे दे राजे जेड़े है गिया अपने देविंद अगला लाल सिंग यते तेज़ा सिंग द्वारा सिख फ़ुजह नूबड़ा सेना पतीषी ओहो जिड़हेंगाबा अंदर खाते अँगरेजला नाल राळे होए सानी अगला दोमें शिख फोह दी वद्धी रात्यौण खोई धी शकती जढ़ देशान। तो डर्दे सान इसलेई ओहो सिख सेना नूं अंग्रेजा नाल लड़ा के कमजोर करना चौंदे सान ताहे थोड़ा जिड़ाएगा अंसर हो गया अगला होन दोस्तो तो अड़ा पाग कक्कावा ठीक है जी ताह एदे विचे तो अड़ा की है नक्षावा चितर मान चितर यहने की नक्षे है मैं अपते दिते गए पंजाब दे मान चितर विचे बंदा सिंग भाहदर दियां लड़ाईया दे कोई पांच स्थान परो अते प अबना दोस्तो सोनी पत जीए यहां दितते हो लड़ाईया दोस्तों भाहद ठीक है त्य अपना अभना धेख्ल लोगर यहां टेथे गुर्दाव। सैहब यहां इना दी लड़ाईया ने समाना ठीक है एते एना दी एक्स्प्लेनेशन भी एते यहां दिती हुई या जिमिकिया देखो सोनी पुत ते हमला समाना दी जेत रोपड़ दी लड़ाई ते सारहंद दी जेत ठीक है जी मुगला दा लोगर ते हमला ते अपना गुर्दास नंगल एते छे दितते हुए हैं अगल आपना दोस्तों किये दिते गए मानचितर विच दुझ्य एंगलो सिख यूद दिया लड़ाई या दे स्थान पर होते पर एगए हर एक स्थान दी बी पच्छी शब्दा विच व्याख्या भी करो दुझ्य एंगलो सिख यूद तो आर्या दोस्तों दुझ्या अगलो सिख यूद आहां लड़ाईया दे नाम देते हैं यहां समय देता है शिखांद एक वाई ओदो किस ने किती सीगी अंग्रेजां देगवाई की ने किती सीगे कौन जिते सान कौन हारे सान जिता दा करण किसी यहां सारा कुछे तो हो गया बार्मी जमात दा एतिहास पूरा दा पूरा पेपर सी शॉल्व करके तो हड़े सामने पेश करता है जो कि कलास बार मी दाइक साड़ी कोल प्री बॉर्ड पेपर दो यहार चौपी दा यह पहुंच ओए सीगा असी इसनों सॉल्व करके तो हड़े सामने हाज रगीता है वीडियो बदे लगी ता से कर साथ इस्टेर इदर लिंक दिस्क्रिप्शन बॉक्स देविए चीड़ है का बात देता होए बाफ के दोस्तों चलो ठीक है जी ओल दा बेस्ट वाड़े एक्जाम दे लई